कोरोना का कहे रुखने का नाम ही नहीं ले रहा है आखिरकार भारत सरकार की पूरी एतिहात बरतने के बावजूद कोरोना वाइरस दिल्ली में घुसी आया मंडे को डेटली कोरोना वाइरस के भारत में तीन नई कनफॉर्म केस सामने आए है एक शक्स दिल्ली का है, वहीं दूसरा सर्दन स्टेट अफ तलेंगना से है साथी राजस्थान की राजधानी जैपूर में भी इटली की एक टूरिस्ट कोरना वाइरस से पॉस्टिव पाई गई है इन केसिस की जानकारी हमें हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्दन जी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके दी सभी को कॉरेंटाइन में रखा गया है और हालत स्थिर बताई जा रही है सभी पेशेंट्स की फॉरण कंट्री से ट्रावल हिस्ट्री है सरकार के लिए चिंता का कारण ये सामने आये तीन पेशेंट्स नहीं बलकि इनके कॉन्टाक्ट में आने से बाकि कितने और लोगों को ए घातक वाईरस हो गया होगा जो अभी तक सामने नहीं आये है वो इटली की टूरिस्ट पिछले कुछ दिरों में बहुत से लोगों से मिली होगी गाईस दिस इस हाई टाइम कि हम कोरणा वाईरस के बारे में अवेर रहे इसको इगनोर ना करें डेली के शक्स ने पिछले महीने इटली में ट्रावल किया था आपकी जानकारी के लिए बता दू इटली में चाइना और साउथ कोरिया के बाद कोरणा वाईरस के संक्रमेंट के सबसे जादा कनफर्म केसिज हैं 2036 और 52 लोगों की मौत हो चुकी है दुनिया भर में कनफर्म केसिज का आंगड़ा 90,000 को पार कर चुका है और कुल 3087 लोगों की मौत हो चुकी है अमेरिका में भी 6 लोग इस मिस्टीरियस और डेडली वाईरस से मर चुके हैं तेलंगना के 24 साल के सौफ़वेर इंजिनियर में कोरणा वाईरस से इंफेक्टेड होने की पुष्टी की गई है वो इंजिनियर इंडिया की टॉप आईटी कांपनी इंजिनियर का बताया जा रहा है और इंडियन सेलिकन वेली कहे जाने वाली सीटी बेंगलूरू में काम करता है उसने पिछले महीने अपने ओफिशिल काम से दुबई ट्रावल किया था उसने वहाँ हॉंग कोंग के इंजिनियर के साथ मीटिंग की और वहीं से कॉर्णा वायरस से इंफेक्ट हो गया वो शक्स 19 या 20 फरवरी के आसपास वापिस बेंगलूरू लोटा और फिर बस से बेंगलूरू से अपने घर तिलंगना विजिट किया सरकार अभी ट्राक करने में लगी हुई है कि किन किन लोगों ने उस बस में उस शक्स के साथ ट्रावल किया क्योंकि जादा चांसेज हैं कि बाकी लोग भी इस वायरस से संक्रमित हो गए होंगे साथ ही खबर है कि इंदौर की एक 27 साल की महिला जिसने अभी इटली से ट्रावल किया था उनमें कोरोना वायरस के सिम्टम्स पाए गए उनको भी इस टाइम कोरेटाइन में रखा गया है और उनके सैंपल्स लिये जा चुके हैं और डॉक्टर्स का कहना है कि उनकी हालत अभी स्टेबल है अब देख लेते हैं कि कितनी रफतार पकड़ी हुई है इस वायरस ने पहले ये वायरस चाइना तक सीमित था लेकिन अब स्क्रीन पर दिखाए गए ग्राफ को देखिए दिन भर दिन चाइना के बाहर कोरोना वायरस से संक्रमित लोकों की संख्या बढ़ रही है 9 फेबरी से ये ग्राफ उपरूटना शुरू हुआ और 19 फेबरी के बाद से लगातार तेजी से संख्या में व्रिदी देखने को मिल रही है इस वायरस की चपेट में इस वक्त 60 से ज़ादा देश आ चुके हैं और अभी तक इन में से लगबग 10 देशों में डेट्स रिपोर्ट हुई है अब इस वाले ग्राफ में आप देखिए कि सिर्फ एक ही दिन में चाइना से बाहर के देशों में कितने केसिस सामने आए हैं अकेले 1st मार्च को ही 1775 केसिस रिपोर्ट हुए थे इन ग्राफ के पैटरन को देखी तो पता लगता है कि लगातार नंबर बढ़ ही रहे हैं चाइना से बाहर कोरोना वाइरस की कनफर्म केसिस को देखे तो सबसे जादा इंपक्ट साउथ कोरिया, इटली, इरान और जपान में देखने को मिला है इरान में 66, इटली में 52 और साउथ कोरिया में 28 casualties रिपोर्ट हुई है अब तो आपको यकीन आ गया होगा कि ये वाइरस कितना घातक है और कितनी तेजी से फैल रहा है भारत और भारतवासियों को बहुत जादा सतर्क रहने की जरूरत है अब बात कर लेते हैं कि इंडिया क्या त्यारी कर रहा है इस वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए इंडिया में इस समय 21 major international airports पर 12 countries जहां जहां इस वाइरस का संक्रमन जादा है वहां से आने वाले सभी passengers की screening की जा रही है साथ ही 12 बड़े sea ports और 65 छोटे ports पर भी screening की जा रही है डेली के साथ साथ देश के अन्य जगों पर isolation camps सेट अप किये जा रहे है कोरना वाइरस के samples को test करने की labs बनाई जा रही है पहले 10 से 15 lab सेट अप करने का अंदाजा था पर अब health ministers को इन labs के अलावा 19 और lab सेट अप करना सही लग रहा है क्योंकि जितनी जल्दी cases identify हो पाएंगे उतनी जल्दी उन पर action लिया जा सकता है यही एक मात्र है इस virus को काबू में करने का इंडिया में cases का नंबर कभी भी बढ़ सकता है इसको देखते हुए देश भर में सभी बड़े hospitals में quarantine की facilities बनाई जा रही है अब देखते हैं कि क्या इंडिया में panic की situation है क्योंकि officially अब COVID-19 हमारे देश में दस्तक दे चुका है तो ज़रूरत इस वक्त हमें panic करने की नहीं बलकि extremely careful रहने की है Health Ministry का ऐसा अंदेशा है कि ये cases अभी इंडिया में और भी बढ़ेंगे क्योंकि अभी तक हमें इनके spread का extent नहीं पता है कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि जो इस वक्त infected हों पर अभी तक उनमें symptoms show ना हुए हो We should be aware and not take it lightly दोस्तों I wish कि आप aware रहें और स्वस्त रहें Trusted और verified information के लिए जल्दी से मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लें तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में